हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संतोष कुमार दांगी और आज हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं क्लास 11th का जो सब्जेक्ट है इंग्लिश, उसमें जो क्वेश्चन बैंक दे रखी है सत्र 2020 और 21, उसके जो क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चनों को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। objective क्वेश्चन है multiple चॉइस में, जो कि एग्ज़ाम में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम आज इस वीडियो में उसी प्रश्न को पोएम्स के जो कवर हैं, है ना, यानी कि जो पोएम्स से रिलेटेड जितने भी सारे क्वेश्चंस हैं वो सारे क्वेश्चन आज हम कवर कर रहे हैं, है ना, समझ रहे हैं। और आप इन जितने भी सारे क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझ लें ताकि एग्ज़ाम में इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको आप पूछे जाएंगे। और प्लीज़ प्लीज़ यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपके पास इसी प्रकार के वीडियो, इसी प्रकार के जितने भी सारे वीडियो हैं वो आप तक हम पहुंचा सकें, है ना। तो यहाँ पर विदाउट टाइम वेस्टेज यहाँ हम क्वेश्चन शुरू करें। यहाँ देख सकते हैं आप कि multiple choice questions from poetry, यानी कि कहाँ से लिया गया है, ये poetry से लिया गया है। कहाँ से लिया? poetry से। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप, photograph is written by. Photographs एक पोएम्स है, वो किसने लिखी है? तो फोटोग्राफ पोएम्स क्या शर्ली टॉल्सन ने लिखी, ब्राउनिंग ने लिखी, डाविंसन ने लिखी कि शैले ने लिखी? तो वो किसने लिखा है? शर्ली टॉल्सन। राइट आंसर क्या रहेगा? शर्ली टॉल्सन। क्वेश्चन क्रमांक 2 देखते हैं, cardboard is a in the poem. भाई कार्डबोर्ड का इस पोएम में प्रयोग किया गया है तो किससे संबंधित किया गया है? तो वो किया गया है ये फोटोग्राफ के लिए। तो उसका राइट आंसर क्या रहेगा? बी ऑप्शन, फोटोग्राफ। प्रश्न क्रमांक थर्ड देखते हैं, in the photograph portrays mother was standing in the, तो वो कहाँ पर खड़ी थी? इस ये जो पोएम से, फोटोग्राफ पोएम से, इसमें उसकी जो मदर से हैं वो कहाँ पर खड़ी थी? तो वो खड़ी थी बीच। बीच मीन्स होता है समुद्री के किनारे, है ना। तो राइट आंसर क्या होएगा, हो जाएगा आपका? बीच। फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन क्रमांक 4 देखते हैं, the photograph reviews feeling in the portraits. तो राइट आंसर क्या रहेगा आपका? इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, नॉस्टैल्जिक, हैप्पी, है ना, कि एक्स्टैटिक या सैड। तो आपका क्वेश्चन क्रमांक 4 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? नॉस्टैल्जिक, है ना, फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन क्रमांक 5 देखते हैं, the camera has captured some moments from the childhood. तो भाई जो कैमरा में जो कुछ तस्वीरें जो है ना, बचपन की जो तस्वीरें, उसके कुछ क्षणों को कैमरे में कैद किया गया था, तो वो कैसे तस्वीरें थी? तो वो हैप्पी थी, है ना? क्या थी? हैप्पी, यानी कि बहुत ही खुशनुमा पल थे वो जो उस कैमरे में फोटोग्राफ में कैद किए गए थे। क्वेश्चन क्रमांक सिक्स देखते हैं, रिक्त स्थान हेड क्लिक्ड द फोटोग्राफ. तो आंसर क्या आना चाहिए? वो जो फोटोग्राफ था ना, वो किसने फोटो उसके खींचे थे, है ना? तो किसने खींचे थे? वो फादर ने कि ब्रदर ने, अंकल ने या मदर? तो राइट आंसर क्या रहेगा आपका? सी ऑप्शन, यानी कि अंकल ने। क्वेश्चन क्रमांक सेवन देखते हैं, the age of poet's mother was dear in the photograph. जब वो फोटोग्राफ लिया था ना, तब जो उनकी आयु क्या थी भाई, उसकी मदर की, राइटर की मदर की आयु क्या थी? तो वो ट्वेल्व इयर्स की थी। कितने वर्ष की थी? Twelve years. क्वेश्चन क्रमांक एट देखते हैं, the laburnum top is top is written by. The laburnum top किसने लिखी है? तो वो लिखी है टैग टेड हग्स, टेड हग्स ने लिखी है poems. The laburnum top is, जो लेबरनम टॉप जो पोएम्स हैं, है ना, तो वो लेबरनम टॉप जो पोएम्स हैं वो साइलेंट है कि लाउड है कि हैप्पी है कि सैड है? तो वो क्या है? साइलेंट है। क्या होगा आपका आंसर? ए आंसर आपका राइट हो जाएगा, साइलेंट है। गोल्ड फिंच इज, भाई गोल्ड फिंच नाम का एक ये क्या पक्षी है, कब है कि डॉग है कि कैट है? तो ये क्या है? क्वेश्चन क्रमांक टेन का आंसर क्या रहेगा? बर्ड। गोल्ड फिंच नाम का एक पक्षी है। क्या रहेगा आंसर आपका? बर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, when the goldfinch appears there is a sudden storm in the tree. भाई जो गोल्ड फिंच नाम का जो पक्षी था ना, वो उसकी वृक्ष की कौन सी शाखाओं पर आकर कब बैठा था? तो उसका राइट आंसर क्या रहेगा? ट्रेमर। ट्रेमर के ऊपर वह उस वृक्ष की शाखाओं पर बैठा हुआ था। क्वेश्चन क्रमांक ट्वेल्व देखते हैं, the moment अब the goldfinch is like a lizard, snake या क्रोकोडाइल या अलिंजडर। तो the moment of the goldfinch is like, वो जो गोल्ड फिंच का नाम का जो पक्षी था ना, वो किस क्षण के लिए किस प्रकार का है और कैसा लगता था? तो वह लेजर्ट यानी कि जो छिपकली होती है ना, उसके ऊपरी की जो उस ऊपरी जो परत होती है, ऊपरी का जो आपका उसका जो हिस्सा होता है बहुत ही मुलायम या चिकना, उसके समान उससे उसकी तुलना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन ही क्वेश्चन क्रमांक नेक्स्ट क्वेश्चन क्रमांक थर्टीन। क्वेश्चन क्रमांक थर्टीन है आपका, रिक्त स्थान है is the sound made by birds. तो वो जो पक्षी का जो साउंड था, आवाज़ थी, वो कैसे थी? वो थी चार्पिंग, यानी कि चहकते हुए पक्षियों की आवाज़ थी वो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्रमांक फोर्टीन है, the voice of the rain is written by. तो द ये जो रेन है ये ना, ये किसने इस पोएम्स को लिखा है? तो इस पोएम्स को वाल्ट वाइटमैन, किसने लिखा है? Walt Whitman. क्वेश्चन क्रमांक फिफ्टीन देखते हैं, the shower falls on the earth. तो जेंटली आएगा, स्मूथली आएगा, राउजली आएगा या इवनली आएगा? क्वेश्चन क्रमांक फिफ्टीन, तो जेंटली, राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? जेंटली।
क्वेश्चन क्रमांक सिक्सटीन है, the rain rise from the sea, है ना। तो भाई वो समुद्र में वो पानी किस प्रकार से उठ रहा था, तो वो बॉटम लेस उठ रहा था कि वो डेप्थ उठ रहा था कि विद बॉटम उठ रहा था, सरफेस या ऊपरी सतह पर उठ रहा था। तो क्वेश्चन क्रमांक सिक्सटीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो बॉटम लेस, यानी कि उसके निचले हिस्सों पर वह समुद्र का पानी ऊपर उठ रहा था, है ना। तो बॉटम लेस इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन क्रमांक सेवनटीन है, if it does not rain the will remain hidden and will not germinate, है ना। तो राइट आंसर क्या होगा, सीड्स होगा, ट्रीज, प्लांट्स या लीव्स, है ना, कि पत्तियां, पौधे की वृक्ष या सीड्स या बीज। तो उसका क्वेश्चन क्रमांक सेवनटीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सीड्स, यानी कि बीज का उपयोग उसमें किया गया था। क्वेश्चन क्रमांक एटीन देखते हैं, the rain gives back on the earth. तो जो पानी की जो बूंदें होती है ना वो वापस अर्थ पृथ्वी पर गिरती है, तो किस प्रकार से कैसे गिरती है, उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, हाँ लाइफ। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, लाइफ। क्वेश्चन क्रमांक नाइनटीन देखते हैं, देर आर रिक्त स्थान वॉइस इन द पोएम, तो वन टू थ्री या फोर। तो क्वेश्चन क्रमांक नाइनटीन का आंसर क्या हो जाएगा, वन। राइट आंसर क्या हो जाएगा, वन। क्वेश्चन क्रमांक ट्वेंटी देखते हैं, in the voice of the rain in the rain the rain chats with the, तो वोमेन आ रहा है कि पोइट, मैन या रीडर। तो क्वेश्चन क्रमांक ट्वेंटी का आंसर क्या हो जाएगा, सी, यानी कि पोइट। क्या हो जाएगा, पोइट। क्वेश्चन क्रमांक ट्वेंटी वन देखते हैं, childhood, childhood is written by, childhood जो पोएम्स है वो किसने लिखी है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन, यानी कि सी ऑप्शन मतलब कि एलिजाबेथ जेनिंग्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी टू देखते हैं क्वेश्चन क्रमांक twenty two, the poet thinks that his childhood kisses when when he completed his years. ये जो पोएम्स जब कंप्लीट हुई थी ना, पूरी हुई थी, तब वो कितने वर्ष के थे, है ना। तो टेन इयर्स, इलेवन इयर्स, ट्वेल्व या थर्टीन। तो ट्वेंटी टू का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इलेवन इयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्रमांक आपका twenty three, the poet is about his childhood. तो नॉस्टैल्जिक है कि अग्रेसिव है कि फैंसी है कि ये इमेजिनेटिव है। तो क्वेश्चन क्रमांक ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर क्या हो जाएगा, नॉस्टैल्जिक, है ना। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन क्रमांक, childhood is hidden in the face of an innocent. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर का, सी ऑप्शन, यानी कि इन्फेंट। राइट आंसर क्या हो जाएगा, इन्फेंट। लास्ट क्वेश्चन है, द पोएट इज रिक्त स्थान है with the problem of his childhood. तो वो ओबेस्ड है कि ऑब्जर्व्ड है कि पॉसेस्ड है कि वास्ट है। तो राइट राइट आंसर आपका ट्वेंटी फाइव का ए ऑप्शन, यानी कि वो ओबेस्ड है, है ना। इस प्रकार से आपके सारे क्वेश्चंस यहाँ पर डन होते हैं। इलेवंथ की एग्जाम की दृष्टि से सारे क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और प्लीज़ यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें दोस्तों मित्रों में, फ्रेंड्स में, लाइक करें, ताकि हम आपके पास में इसी प्रकार के एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप तक पहुंचा सके। Thank you for watching this video. Thank you so much.